पहली चीज तो ये डिसाइड करिए कि भाई मैं इन्वेस्टर हूं या ट्रेडर हूं। दूसरी चीज ये डिसाइड करिए कि अगर मेरा कोई मिड कैप या मेरा कोई पीएसयू स्टॉक मेरे पास पड़ा है, दस परसेंट पंद्रह परसेंट घट जाए तो क्या मैं बहुत भारी नुकसान में चले जाऊंगा? या अगर उसका जवाब ना है कि मैं तो अभी भी मेरे भाव से पचास परसेंट ऊपर है, पचहत्तर परसेंट ऊपर है, तो फिर टेंशन मत लीजिए, फिर आप तीन महीने के लिए छोड़ दीजिए, दिमाग मत लगाइए। करेक्ट। सो आपको Positioning उस हिसाब से करनी है कि आपने क्या भाव में लिया है और आपकी रिस्क लेने की ताकत क्या है, आपका होल्डिंग पीरियड क्या है। अगर इन तीनों के जवाब आपको पॉजिटिव आ रहे हैं तो फिर ठीक है, चलता रहता है, ये तो आएगा सिस्टम। और जिस तरह से घटे हैं, एक दिन वो भी दिखेगा आपको, मैं अभी से बोल रहा हूँ आपको, लिख के रख लीजिए दीप, और ये बाइट को आप रिकॉर्ड भी कर लीजिए। वापस से एक दिन मिड कैप स्टॉक ये सारे आपको पीएसयू स्टॉक दस दस परसेंट एकदम से चढ़े हुए दिखेंगे बिना किसी रीजन के। क्यों? क्योंकि करेक्शन खत्म हो गया, लोग हल्के हो गए और ट्रेडर्स नीचे के भाव में बेच के गए, वो भी दिखेगा।
करेक्शन खत्म हो
लेकिन उससे पहले ये जो यात्रा है, इसमें जो दर्द है, इसमें जो तकलीफ है, वो आपको देखनी पड़ेगी। सो I think कभी भी घूमेगा, कोई बड़ी बात नहीं। पच्चीस पच्चीस तीस तीस परसेंट के करेक्शन पे बहुत सारे लोग खरीदने को तैयार हैं, कई सारे पीएसयू फंड्स लॉन्च हो रहे हैं, फंड्स की तरफ से फ्लोज आगे पीछे आएंगे। सो ऐसे बहुत आ, इतना मत सोचिए कि भाई बाजार की तेजी खत्म हो गई, टॉप बन गया और वापस पीएसयू स्टॉक्स के भाव नहीं आएंगे। अच्छी क्वालिटी के सबके आ जाएंगे। प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम वहाँ है जहाँ पर नंबर सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वैल्यूएशन बहुत एक्सपेंसिव। फॉर एग्जांपल अगर आपका आईओबी सिक्स टाइम्स ट्रेड कर रहा है बुक वैल्यू पे तो समस्या है। फॉर एग्जांपल एनएचपीसी ऐसे नतीजे देगा तो समस्या है। फॉर एग्जांपल सेल ऐसे नतीजे देगा तो समस्या है।
हाँ।
करेक्ट। तो सब जहां पर नंबर अच्छे, अच्छे नहीं है वहां समस्या है, जहां नंबर्स ठीक है वहां समस्या नहीं है, वहां समस्या एग्जैक्टली नंबर जैसे फॉर एग्जांपल डिफेंस है, हाँ।
करेक्ट, वहां समस्या नहीं है। कल हम ये बात भी कर रहे थे दोपहर में, नंबर आ रहे
डिफेंस में कोई रिजल्ट में थोड़ी खराबी है, कोई भेल वेल टाइप के स्टॉक से तो रिजल्ट में जहां खराबी नहीं है वो वापस वापस उछल जाएंगे, वक्त आने पर वापस से चल जाएंगे। जहां रिजल्ट्स कमजोर है, अब आपको इस, इस रिकवरी में जब वापस पीएसयू स्टॉक्स चलेंगे तो एक ही चीज पे फोकस करना है कि जिसके रिजल्ट अच्छा है वही लेना, बाकी नहीं लेना।
गॉट it,
बस सिंपल, जिसके रिजल्ट अच्छा है वही लेना। बात करो। अब समझो आपका पीएसयू बैंक्स भी खरीदने का मन हो तो मैं खरीदूंगा क्या? मैं एसबीआई, बीओबी और केनरा बैंक के बाहर नहीं जाऊंगा, है ना। ऐसा आप एक अपना वो मानस बना लीजिए और उस हिसाब से करिए, बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पार्ट ऑफ लाइफ है, चलता रहता है।
बाकी कोई दिक्कत आता रहता है।